अध्याय सत्रह। Shri Prabodh और Shri Manindra. मैंने 1907 ईस्वी में मां का पहली बार दर्शन किया। 1908 ईस्वी के मध्यकाल में वर्षा ऋतु में दूसरी बार दर्शन किया। इस बार सुबह लगभग साढ़े ग्यारह बजे जयराम बाटी गया। प्रणाम करने के बाद मां ने मुझसे पूछा, तुम क्या मास्टर महाशय के छात्र हो? मैं, नहीं मां, मैं उनके पास जाता रहता हूं। मां, वे कैसे हैं? तुम क्या हाल ही में उधर गए थे? मैं, वे ठीक हैं, मैं आठ दिन पहले ही गया था। दोपहर में भोजन करते समय मैंने पूछा, इस बीच क्या आपका कलकत्ता जाना होगा? मां, इच्छा तो है कि पूजा के समय जाऊं। फिर मां की जो इच्छा। तुम्हारे खेत में धान होता है? मैं, हां मां, होता है। मां, अच्छा है, हमारे गांव में अच्छा धान नहीं होता। तुम्हारे यहां उड़द होती है? मैं, हां मां। मां, बहुत अच्छा। रात में भोजन के समय मां ने पूछा, अभी क्या तुम घर पर ही रहते हो? मैं, हां मां, घर पर ही रहता हूं। मैं बड़ी विपत्ति में हूं, खूब बीमार था, उसके बाद विवाह हुआ। मां, विवाह क्या हो गया है? मैं, हां मां। मां, लड़की की उम्र कितनी है? मैं, लगभग तेरह वर्ष। मां, जो हुआ है अच्छे के लिए ही हुआ है, और क्या करोगे? मैं, मास्टर महाशय ने विवाह करने से मना किया था। मां, आहा, उन्होंने स्वयं बहुत कष्ट पाया है तो इसीलिए कहते हैं कि तुम लोग कोई विवाह मत करना। मैं, संसार में बहुत बाधाएं हैं। संसार में रहने पर मनुष्य अपना मनुष्यत्व खो बैठता है। मां, निश्चय ही, केवल रुपया रुपया रुपया। मैं, यह अत्यंत कष्टदायक है। मां, ठाकुर के संसारी भक्त भी तो हैं, चिंता की बात क्या? मैं निस्तब्ध हो गया।
माँ, मेरे भाइयों ने भी तो विवाह किया है। मैं, क्या आपकी अनुमति से? माँ, क्या करूँगी? ठाकुर कहते थे, विष्ठा का कीड़ा विष्ठा में ही आनंद से रहता है। भात की हंडी में रखने से वह मर जाएगा। और फिर हम लोगों ने चाचा ताऊ की जैसी सेवा की है, वैसी क्या आजकल की भतीजियाँ कर पाती हैं? मैं धीरे धीरे सब कुछ बदलता जा रहा है। माँ, वह तो है। देखो ना, पहले मैं चींटी भी नहीं मार पाती थी, लेकिन अब बिल्ली को भी एक आध थप्पड़ जमा देती हूँ। ठाकुर कहते थे, यह भी करो, वह भी करो। फिर कहते, तुहू तुहू। जीव बहुत कष्ट भुगतने के बाद ही कहता है, तुहू तुहू। अर्थात ईश्वर तू ही तू ही। स्वार्थ जितनी देर तक सदता है, तभी तक व्यक्ति मेरा मेरा कहता है, उसके बाद नहीं। भय की क्या बात है? तुमने विवाह किया है, ठाकुर की इच्छा से वह भी अच्छी हो जाएगी। शायद उसका भी कोई सत्कर्म रहा होगा। ठाकुर कहते थे, विद्या से अधिक प्रभाव अविद्या का है। अर्थात अविद्या माया ने संसार को मुग्ध करके रखा है। जगदम्बा आश्रम, कोयालपाड़ा, बांकुड़ा, 20 अप्रैल, रविवार 1919। मणिंद्र, सातु और नारायण अयंगार, एक मद्रासी भक्त आदि सुबह लगभग 10 बजे मां को प्रणाम करने गए। मां को यहां आए एक महीने से अधिक हुआ है। पुरुष भक्त कोयालपाड़ा आश्रम में रहते हैं और वहीं खाना पीना करते हैं। मां की भतीजी माकू का बेटा बहुत बीमार है। उसे डिप्थीरिया हो गया है। वह जयराम बाटी में है। बैकुंठ महाराज उसका इलाज कर रहे हैं। मां उसके लिए अत्यंत चिंतित है। क्या होगा? भक्तों के प्रणाम करके बैठते ही पहले यही बात उठी।
नारायण अयंगार, माँ, आपके आशीर्वाद से लड़का अच्छा हो जाएगा। माँ, कमरे में ठाकुर की फ़ोटो को देखकर उनकी ओर हाथ जोड़कर, वे हैं ना? सातु, माकू के बेटे के लिए इन्होंने, अर्थात नारायण अयंगार ने बहुत किया है। अर्थात डिप्थीरिया का इंजेक्शन लाने के लिए कलकत्ता किसी को भेजा है, इत्यादि। माँ, हाँ, अच्छे व्यक्ति हैं। उन्होंने कालों को कलकत्ता भेजा, इतना रुपया खर्च किया। इनके न रहने पर कौन इतना करता? नारायण अयंगार, मैं यंत्र हूँ, ठाकुर यंत्री हैं। मुझे यंत्र के समान काम करा रहे हैं। माँ, ठाकुर कहते थे, जिसके पास धन धान्य है वो बांटे, जिसके नहीं है वह जपे, अर्थात जप करे। नारायण अयंगार, जप करते समय क्या आचमन करना आवश्यक है? माँ, हाँ, घर में रहने पर आसन आचमन की आवश्यकता है। रास्ते में या अन्यत्र स्थान में नाम करने से ही होगा। नारायण अयंगार, केवल नाम, मंत्र जप नहीं? माँ, हाँ, मंत्र जप भी करोगे अवश्य। फिर भी मन स्थिर करके एक बार उन्हें पुकारना लाख जप के बराबर होता है। अन्यथा सारा दिन जप किए जा रहे हैं, लेकिन अनमने ढंग से। उससे क्या लाभ? मन की एकाग्रता चाहिए, तभी उनकी कृपा होती है। नारायण अयंगार, मैं जो कर रहा हूँ उससे ही होगा कि और भी कुछ करना होगा? माँ, जो कर रहे हो वही करो, तुम तो उनके कृपा पात्र हो ही। नारायण अयंगार, दो तीन दिन लगातार अनन्य भाव से पुकारने से उनका दर्शन मिलता है। मैं तो इतने दिनों से पुकार रहा हूँ, फिर भी उनका दर्शन क्यों नहीं होता? माँ, हाँ, होगा क्यों नहीं? यह शिव वाक्य है, ठाकुर के मुख की वाणी है। उन बातों के असत्य होने का सवाल ही नहीं। सुरेंद्र मित्र से उन्होंने कहा था, जार आछे शे मापो, जार नहीं शे जपो। अर्थात जिसके है वह बांटे, जिसके नहीं वह जपे।
सभी को लक्ष्य करके यह भी न कर सको ठाकुर को दिखाकर तो उनके शरणागत हो। थोड़ा यह याद रखने से ही हुआ कि मुझे देखने वाले एक जन हैं, मेरे एक माँ या पिता हैं। नारायण आयंगार, आप कह रही हैं, इसीलिए मुझे विश्वास है। राधु को एक पुत्र हुआ है। संतान होने के बाद से ही राधु बिस्तर पर पड़ी है। उसे खिलाने का समय हो गया है, इसीलिए माँ अब उठेंगी। माँ, अब राधु को खिलाने जाऊँगी। भक्त लोग प्रणाम करके उठ गए। नारायण आयंगार ने माँ के श्री चरणों में सिर रखकर प्रणाम किया। माँ ने सिर पर हाथ रखकर आशीर्वाद दिया। मणिंद्र के प्रणाम करते समय माँ ने कहा, बहु माँ अर्थात मणिंद्र की माँ का कैसा विश्वास है? काशी जाने की बात पर उसने कहा था, मेरे लिए यही काशी है, मैं कहीं भी नहीं जाऊँगी। मणिंद्र की माँ श्री श्री माँ के पास ही रहती थीं। एक वर्ष से अधिक हुआ उनका देहावसान हुआ है। वे श्री श्री माँ की खूब सेवा करती थीं। माँ ने उनसे कहा था, मेरे पास यहाँ कोई अधिक दिनों तक रह नहीं पाती। पहले केदार की माँ थी और अब तुम हो। संध्या होने को आई। इसी समय खबर आई कि माकू के लड़के की हालत बहुत खराब है। सुनकर माँ बहुत उद्विग्न हो उठी। ब्रह्मचारी वरदा से बोली, पालकी की व्यवस्था करके रखो, मैं कल सवेरे ही जाऊँगी। यदि लड़का तब तक बचा रहा तो। सुबह ही मुझे उसकी खबर कैसे मिलेगी? मणिंद्र, मैं और सातु बहुत सवेरे ही खबर ला देंगे। थोड़ी देर बाद ही बैकुंठ महाराज जयराम बाटी से लौटे। मां को ज्यों ही उनके आने की सूचना दी गई, उन्होंने उत्कंठित हो पूछा, तो क्या लड़का नहीं रहा? सबको चुप देखकर बोली, कब गया?
बैकुंठ महाराज, साढ़े पाँच बजे। माँ, अभी जाने से देख पाऊँगी? बैकुंठ महाराज, नहीं माँ, उसे ले गए हैं। माँ जोरों से रोने लगी। थोड़ा रुकती, फिर रोने लगती। स्वामी केशवानंद द्वारा माँ को सांत्वना देने की कोशिश करने पर बोली, अरे केदार, मैं उसे भुला नहीं पा रही हूँ। एक बार माकू के साथ जयराम बाटी जाते समय उस लड़के ने कहीं से ढेर सारे गुलंच के फूल लाकर माँ के पैरों में देकर कहा था, देखो बुआ, कैसा लग रहा है? उसके बाद प्रणाम कर उसने माँ के पैरों की धूल ली। बाद में फूलों को बटोरकर अपनी जेब में भरकर ले गया। शरत महाराज उसे बहुत प्यार करते थे। बीमारी के समय लड़के ने लाल मामा लाल मामा कहकर शरत महाराज को बहुत पुकारा था। माँ ने कहा, शायद किसी भक्त ने आकर जन्म लिया था। उसका अंतिम जन्म रहा होगा। नहीं तो तीन वर्ष के लड़के में इतनी बुद्धि? इस तरह पूजा करने का भाव भला हो सकता है? लालन पालन करके मुझे कष्ट हो रहा है। इसी क्रंदन और शोक में बहुत रात हो गई। रात में माँ ने सब स्त्रियों से पूछा कि उनका भोजन हुआ है कि नहीं। जब उन्होंने सुना कि उन लोगों ने कुछ नहीं खाया है, माँ ने स्वयं नहीं खाया था इसलिए, तब उन्होंने थोड़ा सा दूध और दो पूरी खाई। अगले दिन शाम के समय मणिंद्र और प्रभाकर माँ के पास गए। माकू के लड़के की मृत्यु से माँ का मन अत्यंत दुखी है। उसी की बात होने लगी। माँ, वह कहता, फूलों को किसने लाल किया है? मैं कहती, ठाकुर ने किया है। क्यों? वे पहनेंगे इसलिए। शरद को खूब दुख होगा। उसके पैरों में दर्द रहता, फिर भी वह उसे हमेशा गोद में लिए रहता। गोद में बैठकर कहता, तुम्हारी माँ कहाँ है? शरत माकू को दिखाकर कहता, यही मेरी माँ है। लड़का कहता, तुम्हारी माँ स्कूल वाले घर में गई हैं।
उस समय राधु की बीमारी के कारण माँ उसे लेकर कुछ दिनों तक निवेदिता स्कूल की बोर्डिंग में थी। उद्बोधन के मकान का शोरगुल राधु से सहन नहीं होता था। मणिंद्र, अक्षय की मृत्यु से भी ठाकुर को बहुत कष्ट हुआ था। माँ, उन्होंने कहा था, जिस तरह गमछे को निचोड़ते हैं, वैसा ही लग रहा था। दीनू अर्थात अक्षय, मेरे जेठ का लड़का था। विष्णु घर में पूजा करता था। हृदय काली घर में पूजा करता। दीनू जशोदा नाचा तो तोमाए बोले नीलमुनि, यही सब भजन ठाकुर को सुनाता। उसे हैजा हो गया। मणिंद्र, आप उस समय दक्षिणेश्वर में थी? माँ, हाँ, मैं नौबत खाने में थी। मैंने ठाकुर के चरणों की धूल, अपने पैरों की धूल, माँ काली का स्नान जल सब उसे लगाया। फिर भी नहीं बचा, चल बसा। ठाकुर को बहुत कष्ट हुआ था। मेरे छोटे भाई ने एंट्रेंस पास किया था। अच्छा लिखना पढ़ना सीखा था। डॉक्टरी पढ़ रहा था। नरेन से मुलाकात करने गया तो नरेन ने कहा था, माँ का ऐसा भाई भी है? बाकी सब तो चावल केला बांधने वाले ब्राह्मण हैं। नरेन ने कहा, पेट के भीतर फोड़ा होगा, तुम्हें उसे चीरना होगा। योगेन, तुम इसके पढ़ने का खर्च जुटाना। योगेन चल बसा। राखाल ने चालीस रुपए की किताबें खरीद कर दी थीं। राखाल शरत उसके साथ बैठकर ताश खेलते थे। वह भाई भी चल बसा। संसार माया का बंधन है। करुण स्वर से, आहा, जिसे करवट बदलने के लिए भी सहारा देना पड़ता था, ऐसा था माकू का लड़का। देखो ना, कैसी यंत्रणा है। इस राधु के लालन पालन करने में कितना कष्ट हुआ। लालन पालन करने में बड़ी यंत्रणा है।
जब राधु अर्थात सुरबाला की पुत्री पैदा हुई, मेरी मां ने कहा, छोटी बहू अर्थात सुरबाला को उसके मां मायके ले जाना चाहती है तो उसे ले जाने दो। मैंने कलकत्ते में सुबह ठाकुर की पूजा करते समय देखा, मानो थिएटर में पर्दा जैसे खुलता है, इस प्रकार अपने हाथों को फैलाती हुई खुल गया और मैं देख रही हूं। गांव में राधु की मां अत्यंत कष्ट पा रही है। राधु को केवल थोड़ा सा मुरमुरा दिया है। बाहर आंगन में धूल भरे पुआल पर बैठी वह मुरमुरा खा रही है। राधु की मां ने हाथ में कहीं एक लाल धागा तो कहीं नीला धागा बांध रखा है। पागलों जैसी दशा। दूसरे सब लड़के मुरमुरा मिठाई के साथ खा रहे हैं। यह देखकर मेरी वही अवस्था हुई जैसे पानी में सिर डुबाने पर छटपटाते व्यक्ति की होती है। मुझे लगा मेरे छोड़ देने पर राधु की यही अवस्था होगी। मां अपने छोटे भाई अभय को बहुत प्यार करती थीं। भाइयों को उन्होंने ही पाला पोसा था। अभय ने अंत समय में कहा था, दीदी ये सब रहे, देखना। राधु उस समय मां के गर्भ में थी। प्रसव के बाद राधु की मां श्री श्री मां के साथ कलकत्ता आई। बाद में पागल हो जाने पर उसे जयराम बाटी भेजा गया। राधु वहां अत्यंत दुख कष्ट पा रही थी। बाग बाजार के किराए के मकान में एक दिन सुबह पूजा करते समय श्री श्री मां ने जयराम बाटी का उपरोक्त दृश्य अर्थात विजन देखा और अभय की अंतिम बात को याद कर दो चार दिन के भीतर ही गांव जाकर राधु के लालन पालन का भार अपने ऊपर ले लिया। मां कहती, उसी समय से मुझे माया ने जकड़ लिया। और एक बार कोयालपाड़ा में मां बहुत बीमार थी। उस समय अचानक राधु ससुराल जाने की बात कहकर जयराम बाटी चली आई।
मां से उसने कहा, तुम्हारी देखभाल करने के लिए कितने भक्त हैं, पर मेरे पति के सिवा मेरा और कौन है? मां ने इस घटना के बारे में कहा था, कल राधु तो इस तरह मेरी माया काटकर चली गई। मन में भय हुआ, सोचा तो क्या ठाकुर मुझे और नहीं रखेंगे? मां ने और भी कहा था, यह जो राधी राधी करती हूं, यह एक माया को लेकर हूं, और नहीं तो क्या? संध्या का अंधेरा घना हो उठा। मणिंद्र और प्रभाकर विदा लेना चाह रहे हैं। रात को वे आराम बाग जाएंगे। मां ने कहा, तुम लोग थोड़ा कुछ खा लो। प्रभाकर, हम लोग खाकर आए हैं। मां, थोड़ा सा क्यों नहीं खा लेते? अजी थोड़ा मिठाई लाकर इन्हें दो तो। बाद में हम लोगों से बोली, तुम लोग खा पी कर जाना। मणिंद्र, अच्छा मां। मां, गाड़ी ठीक हुई है? मणिंद्र, हां हुई है। प्रणाम करके विदा लेते समय मां ने आशीर्वाद दिया, भगवान में मती हो। मणिंद्र, मां हम लोगों की माया कट जाए। मां ने उस बात पर प्रसन्न होकर देखा। 23 अप्रैल 1919। भक्त लोग मां को प्रणाम करने गए हैं। नारायण अयंगार ने मां से कहा, मां अभी आपके मन में अशांति है माकू के लड़के की मृत्यु के कारण, इसीलिए मैंने सोचा है कि मैं जल्दी ही निकल जाऊं। मां ने कहा, दुख सुख और कहां जाएंगे, ये तो रहेंगे ही। तुम लोगों का उससे क्या? तुम अभी रहो, अगले जेठ महीने में 4 या 5 तारीख को जाना।